हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 18 Apr से लेकर 24 Apr तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और अगर आप personal tarot astro session book कराना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो बेहतर रहेगा, क्योंकि देखिए नॉर्मल कॉल हो सकता है मिस हो जाए, लेकिन व्हाट्सएप पे आपको जवाब ज़रूर मिलेगा। और मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएंगी, इस वीडियो के एंड में भी मिल जाएंगी। इसी के साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
तो चलिए लिब्राज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं the chariot and positive movement forward. तो देखिए, सबसे पहली बात, दोनों ही कार्ड्स मूवमेंट की बात करते हैं, आगे बढ़ने की बात करते हैं, शिफ्ट की बात करते हैं। और कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो ये मूवमेंट, ये शिफ्ट सबके लिए डिफर कर सकता है। कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि आप ट्रैवल करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि पीछे किसी चीज़ को लेकर आप अटका हुआ महसूस कर रहे थे और उसी में से इस वीक या तो आप बाहर निकलना चाह रहे हैं या you know निकल रहे हैं और चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर बहुत ही कॉन्फिडेंटली, बहुत ही असर्टिवली आप आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि कोई चीज़ आप कंप्लीट करना चाह रहे हैं, डेडलाइन बहुत नज़दीक है और इसीलिए शायद बहुत स्पीड से आप अपना काम करना चाह रहे हैं। लेकिन देखिए, चैरियट का कार्ड कहीं सक्सेस की भी बात करता है, तो जिस भी चीज़ को लेकर आप एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, कहीं you know effort कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, उसी से रिलेटेड एक विक्ट्री, एक सक्सेस भी साथ ही साथ इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह रहा है। या फिर देखिए, जो भी आप कर रहे हैं आपको बहुत एक कॉन्फिडेंस भी आ रहा है कि डेफिनेटली इसी से रिलेटेड आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगा। तो बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज इस वीक रह रही हैं, जहाँ पे फिर से मैं कहूँगी मूवमेंट है, शिफ्ट है, ग्रोथ है, प्रोग्रेस है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए king of pentacles and new beginnings के कार्ड्स हैं। तो देखिए न्यू बिगनिंग का कार्ड बहुत ही क्लियरली किसी चीज़ को लेकर एक नई शुरुआत करने की या फिर होने की बात करता है। और फिर से मैं कहूँगी ये जनरल रीडिंग है, तो ये नई बिगनिंग सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफ़र करेगी। कुछ लोगों के लिए लव रिलेशनशिप से रिलेटेड हो सकता है, जहाँ पे पीछे आपके आपके पार्टनर के साथ कुछ इश्यूज़ हुए, वो रिजॉल्व हो रहे हैं, ख़त्म हो रहे हैं और नई शुरुआत हो रही है। कुछ लोगों के लिए लिटरली नया रिलेशनशिप हो सकता है जिस पे आप फोकस करना चाह रहे हैं। कुछ लोगों के लिए नई जगह हो सकती है, कुछ लोगों के लिए नया घर हो सकता है, टैंजिबल कोई भी you know नई चीज़ हो सकती है। और कहीं देखिए किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि आप बहुत ही प्रैक्टिकल, बहुत ही रियलिस्टिक तरीके से हर चीज़ को डील कर रहे हैं। एक स्टेबिलिटी, एक सिक्योरिटी या तो आ रही है या फिर आप लाना चाह रहे हैं, और बहुत ही एक you know devoted, dedicated C energies रह रही हैं। एक कमिटमेंट भी किसी को आप यहाँ दे रहे हैं किसी चीज़ को लेकर, या फिर एक कमिटमेंट आपको किसी से मिल रही है। तो देखिए पर्सनल फ्रंट में भी काफ़ी अच्छी एनर्जीज इस वीक आप लोगों के लिए रह रही हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए सीक the truth का कार्ड है। बहुत ही क्लियरली ये कार्ड कहता है कि जो भी इस वीक आप करें प्रोफेशनल या पर्सनल फ्रंट में, आप सच से वाकिफ़ अपने आप को सबसे पहले करें, रियलिटी को समझें और उसके बाद ही एक्शन इनिशिएटिव्स लें। कितनी बारी क्या होता है ना कि हम सच को एक्सेप्ट ही नहीं करते, क्योंकि हमें ऐसे लगता है कि हम हर्ट हो जाएंगे और हम डिनायल मोड में रहते हैं, हम कहीं एक्सेप्ट ही नहीं करते कि भाई रियलिटी क्या है, और अपनी ही एक इमेजिनरी दुनिया में रहते हैं या फिर अपने आप ही एक चीज़ को समझ लेते हैं, अपने आप ही जो हम चाहते हैं उसी के लिए पॉजिटिव आउटकम भी ढूंढ लेते हैं और उसी के बेसिस पे चलते हैं। और देखिए आजकल तो बहुत ही स्मार्टली लोग कह देते हैं कि भाई हम पॉजिटिव एटीट्यूड मेंटेन करना चाह रहे हैं। मेरे हिसाब से पॉजिटिविटी ये नहीं है कि जो भी ठीक नहीं है या फिर you know कुछ गलत है उसको आप इग्नोर करें। मेरे हिसाब से पॉजिटिविटी ये है, जो भी सर्कमस्टांस हो, जो भी सिचुएशन हो, आप उसको पहले क्लियरली देखें जैसे वो है, जैसे अगेन मैं कहूँगी रियलिटी में वो है, और उसके लिए अपना एटीट्यूड पॉजिटिव रखें, यानी कि उस प्रॉब्लम को पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ डील करें, ना कि आप you know problem को ही इग्नोर करें। तो अगर ऐसा आप भी पाएँ लिब्रास तो ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। और फिर से मैं कहूँगी कि सच से अपने आप को वाकिफ़ करें, तभी आप आगे बढ़ें, तभी आप एक्शन इनिशिएटिव्स लें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए टॉरस का कार्ड है।
और इसके हिसाब से टर्कोइज एंड वाइट कलर आप लोगों के लिए इस वीक लकी रह सकता है। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।